इस वीडियो में हम जानेंगे कि किसी प्लॉट या किसी घर की ग्रेडिंग कैसे की जाती है, कैसे गूगल से डिग्री ली जाती है। इसके अलावा इस वीडियो में हम जानेंगे जब ग्रेडिंग हो जाती है तो उसका BAR CHART कैसे बनता है।
Vastu Guruji ब्रांड आज लेके आया दो छोटे छोटे टूल्स या कहिए दो छोटी छोटी फाइल्स जिसके माध्यम से आप किसी घर को ग्रेड कर सकते हैं और उसी ग्रेडेड घर का आप BAR CHART भी निकाल सकते हैं। बहुत आसान होता है और इसी के साथ साथ आप डिग्री कैसे लें, जो कि मैं हमेशा गूगल को ही पसंद करता हूँ डिग्री लेने के लिए, तो मैंने गूगल अर्थ से कैसे डिग्री लें उस विषय में भी इसी वीडियो के अंदर मैं जानकारी आपको दे दूंगा। तो मैं आप देख पा रहे हैं कि इस स्क्रीन पे मुझे तीन एप्लीकेशंस की आवश्यकता पड़ेगी। पहला एप्लीकेशन मैंने समय बचाने के लिए खोल रखा है जो कि गूगल अर्थ का एप्लीकेशन है। इसके बाद हमें दूसरा एप्लीकेशन की आवश्यकता पड़ेगी, वो है ऑटोकैड का। इसके भी एजुकेशनल वर्जन गूगल के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। और एक हमें आवश्यकता पड़ेगी एम एस ऑफिस की। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। ये मैंने वैसे तो खोल रखा था, मैं एक बार और इसे खोल के आप लोगों के सामने इसे दिखा देता हूँ। ये मैं सर्च कर रहा हूँ Vastu Guruji का रायपुर ऑफिस। ये गूगल के अंदर जैसे ही मैं सर्च करूंगा मुझे अपने आप ये गूगल एक पॉइंटर तक लेके चले जाएगा जो मेरी building का पॉइंटर है। यहाँ Vastu Guruji का ऑफिस है तो इसी पॉइंटर पे वो मुझे लेके आ गया है। मुझे करना कुछ नहीं है, मैं जितना चाहूँ उसे पहले जूम कर लेता हूँ जिसपे इमेज मुझे क्लियरली ग्रेडिंग करने के पर्पस में काम आ सके या कहिए डिग्री लेने के पर्पस पे काम आ पाए। इसे यहाँ तक जूम करने के बाद आपने एडिट में जाना है, उसके बाद बाजू में व्यू करके बना हुआ है, व्यू में जाके रीसेट में जाना है, रीसेट में टिल्ट एंड कंपास का बटन दबाना है। अब आप देख रहे हैं जो थ्री डी building दिख रही थी अब वो टू डी फॉर्मेट में आ गई है, जैसे टू डायमेंशनल जैसा दिख रहा है। अब इसके बाद हमें जाना है रूलर के अंदर। रूलर पे जैसे ही हम जाते हैं, ये मेरी खुद की building है जो Vastu Guruji रायपुर ऑफिस है, उसका एक पॉइंट पकड़ के दूसरे पॉइंट तक मुझे रखना है। तो देख पा रहे हैं आप 165 है ना, लगभग 165 के आसपास या 66 के आसपास ये दिखा रहा है। टेंटेटिव एक डिग्री दो डिग्री के फर्क में ना जाए, टेंटेटिव ये हमारा जो है 166 डिग्री पे आ रहा है। आप इसे ऐसे देखिए, ये जो नंबर है इसे हमें कहीं-कहीं उपयोग करना है तो इसे आप याद रखेंगे। 180 डिग्री का, 90 डिग्री का या फिर 360 डिग्री या 240 डिग्री का एक हमेशा सर्कल कहलाता है, जैसे 90 डिग्री एंगल 180 है ना, वो आप देख सकते हैं। इसे मैं और कनेक्ट कर जाऊंगा। इसे पकड़िए, 166 यहां पर लिखा हुआ है, मान के चलिए 180 में ये 15 डिग्री या 14 डिग्री के आसपास माइनस है। अगर इसमें 14 डिग्रीज मिलाएंगे तो ये 180 डिग्री कंप्लीट कर जाएगा। चलिए अब इसके बाद इस इंफॉर्मेशन प्राप्त होने के बाद अब हम एक नक्शा खोलते हैं जिसे हमें ऑटोकैड का उपयोग करना पड़ता है। हमने ये एक फाइल बनाई है जो ग्रेडिंग पर्पस के लिए है। बहुत आसान है, कुछ सर्कल्स को ड्रॉ करके कुछ लाइंस को खींच के ये फाइल आप अपने ऑटोकैड एप्लीकेशन में खुद भी बना सकते हैं। चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिए गए लिंक में जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। ये मेरी building का मैप है, ये हमारे आर्किटेक्ट ने बनाया है, है कुछ नहीं, सत्रह बाय दस, सत्रह फुट है ना विड्थ है और लेंथ इसकी चौबीस फुट है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये डेटाज भी हमें कहीं ना कहीं उपयोग पड़ेंगे। इसे बनाने के लिए मैं चाहता हूँ प्रोफेशनल किसी का उपयोग कीजिए ताकि आपके पास सही प्रॉपर मेजरमेंट्स आ सके, इंक्लूडिंग उसके प्लेसमेंट्स भी प्रॉपरली आ पाएँ कि कौन सा टेबल कहाँ रखा है, कैसे हमने बैठे हैं, कहाँ पे हमारा क्या काम चल रहा है। ठीक है, ये हो गया आपका। इसके अलावा अब मैंने क्या किया है, हमेशा याद रखें जब भी फ्रंट जिस लोकेशन पे है उस लोकेशन पे इसको टिल्ट कर दीजिए। जैसे मैंने इसको रोटेट करके ऐसे सेट कर दिया है, होता कुछ नहीं है, एक रोटेट कमांड आप इसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, रोटेट कमांड देंगे, आर ओ रोटेट, इसका एक सिरा पकड़ेंगे और इसे आप ऐसे करके घुमा देंगे तो ये रोटेट हो गया। तो ये मैंने ऐसे रोटेट करके मैंने यहाँ पर रख रखा है ताकि टाइम बचे और आप इसे जल्दी सीख पाएँ। अब ये रोटेट होने के बाद अब हमारा जैसा shakti chakra है, ये जो shakti chakra है या Vastu Chakra है, वैसी ही यहाँ पर building भी आ गई। ये ईस्टर्न पार्ट को building है, ये ईस्टर्न पार्ट की तरफ हो गया, ये नॉर्दर्न पार्ट को ये खिड़कियाँ आती है नॉर्दर्न पार्ट की तरफ हो गया, और ये साउदर्न पार्ट पे इसका दरवाजा आता है, ये साउदर्न पार्ट पे हो गया। अब आप देखेंगे गूगल के अंदर ये building जो मेरी है, है ना, वो कुछ टिल्ट building है। ऐसा तो है नहीं जैसा मैंने स्ट्रक्चर, जैसा मैंने यहाँ पर प्लेसमेंट कर रखा है। तो इसको करने के लिए मैंने पंद्रह डिग्री इस पर ऐड किया है। जैसे बहुत आसान है, ये एक building है, इस पर मैंने यहाँ आर ओ बटन दबाया, ये आर ओ कमांड दबाया, ये मैंने यहाँ पर एक कर्सर रखा है ना, और यहाँ पर पंद्रह लिखा, चौदह या पंद्रह, मैंने कहा टेंटेटिव चौदह पंद्रह साढ़े चौदह कुछ भी आप लिख सकते हैं। मैंने टेंटेटिव फिफ्टीन लिखा। जैसे ही मैंने फिफ्टीन लिखा, फिफ्टीन मैंने कहाँ से निकाला, वन एटी डिग्री का पूरा ईस्ट होता है, जैसे वन एटी डिग्री का पूरा ईस्ट होता है। इस पे मेरे को जो फोर्टीन डिग्रीज का कमी आ रहा था या फिफ्टीन डिग्रीज का कमी आ रहा था, तो मैंने जैसे ही फिफ्टीन डिग्री यहाँ पर ऐड किया, देखेंगे आप मेरी building as per Google map ये बन गई। जैसा गूगल मैप होता है उस तरीके से ये मेरी building हो गई। आप देख रहे हैं सिमिलैरिटीज एकदम जैसे दिख रही है। तो इतना ही आसान है किसी प्लॉट को ग्रिड करने का। उसके बाद हमें क्या करना होता है, हमें सेंटर निकालना होता है। सेंटर निकालने के लिए आप ध्यान रखें कि ये लाइन बकायदा एकदम कॉर्नर्स पे मैच कर रही हो, चारों लाइंस आपकी कॉर्नर्स पे मैच कर रही हो, जैसे कॉर्नर्स होते हैं ये नक्शा बन के जैसे ही आता है, तो ये एक सेंटर निकाल निकल गया है ये पूरा का पूरा। और फोर्थ इक्वेशन में मैंने क्या किया है, इस सेंटर पे जो मेरे द्वारा आप लोगों को shakti chakra मिला है उसका कुछ छेड़छाड़ करने की आवश्यकता नहीं है। इस shakti chakra को एकदम सेंटर में जाके मैंने प्लेसमेंट कर दिया। ये हो गया हमारा ग्रेडिंग। बहुत आसान है। फिर से एक बार एक्शन रिप्ले करना है तो एक्शन रिप्ले कर लेते हैं कि एक प्लेन प्लॉट का हमें आया था, उस प्लेन प्लॉट की ड्राइंग को हमने ईस्ट की तरफ टिल्ट किया, जैसा हमारा shakti chakra है वैसे ही हमने मैप बनाया। पंद्रह डिग्री उसमें कम थी, पंद्रह डिग्री हमने ऐड करी, उसी पंद्रह डिग्री को ऐड करके बीच में हमने एक क्रॉस मारा उस क्रॉस के ऊपर हमने ये shakti chakra को रख दिया। अब देख पा रहे हैं आप कि सारे जोन्स अलग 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 हो गए। ये हो गया ग्रेडिंग का पर्पस सॉल्व। अब इसका BAR CHART बनाना है। तो BAR CHART बनाने के लिए जैसे मैंने कहा था ये 24 बाय तीन का प्लॉट है और 17 फुट इसका वाइड है। जैसे ये लेंथ हो गई, ये वाइडनेस हो गई। आपको मैंने कहा था कि मेरे पास एक एप्लीकेशन है जो एक्सेल में खुलता है, ये भी हमने एक एक्सेल की शीट बनाई है। अब देखिए जो 17 फुट था जो हमने वहां से निकाला था, ठीक है, जो 17 फुट था, 17 फुट बाय 10 इंच था, तो मैंने 17.8 कर दिया। वो इंचेस नहीं लेता है इसलिए मैंने 17.8 कर दिया। तो 17.8 मैंने यहाँ पर डाला। इसके अलावा ये 24.3 इंचेस था, 24 फुट बाय 3 इंच का था, तो मैंने 24 बाय 1 कर दिया। अब यहाँ तक तो इक्वेशन सिर्फ डालने ही भर की हुई। अब अपने को ये सही चाहिए पूरा का पूरा BAR CHART, तो मैंने क्या किया, ये जो इक्वेशन थी ये 166.02 डिग्री, ये मैंने एज it is यहाँ पर लिख दी। 166 या 165, एक आध डिग्री का कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मैंने इसके अंदर लिख दी। जैसे ही मैंने एंटर किया इस चीज को, ये मेरे को एक पूरा का पूरा BAR CHART बना के इसने दे दिया, बिना किसी फिजिकल एफर्ट के, एकदम आसानी से बना दिया। अगर मुझे इसका प्रिंट चाहिए तो आप देख पा रहे हैं इसके अंदर इसका प्रिंट भी सारे जोन्स के मेजरमेंट्स के साथ हम निकाल सकते हैं। ये हुई BAR CHART के ऊपर। अब इसे क्रॉस वेरीफाई करना है, क्योंकि ये जो वैल्यूज बता रहा है क्या हकीकत में ये वैल्यूज वहां पर है क्या, तो उसके लिए मैंने एक कमांड निकाला है एरिया, ए आर ई ए। जैसे ही आप एरिया पे जाते हो, आप सिलेक्ट करो, ये देखो नॉर्थ का एन फोर से लेके ये एन फाइव तक और ये यहाँ तक अगर हम एकदम सेंटर पे जाते हैं और एंटर दबाते हैं तो देखिए इसका आ रहा है वैल्यू 17 फुट बाय 1.7 इंच। और आप देखिए ये नॉर्थ पार्ट को हमने किया था, ये नॉर्थ पार्ट का है। अब आप देखिए एक्सेल के अंदर नॉर्थ का देखिए 17 आ रहा है। डेट मीन्स कि जो हम इतनी मेहनत करके ये BAR CHART बनाते हैं, अगर इसमें हर जोन को हम इसी मेहनत से, किस मेहनत से, area, A R, area command का उपयोग करके, है ना, और हमें जो भी जोन चाहिए, जैसे अब अपने को ईस्टर्न जोन चाहिए तो ईस्टर्न जोन के जहाँ तक ये आ रहा है और ये इसके सेंटर पार्ट को हम पकड़ के जा रहे हैं और हम यहाँ पर जैसे ही एंटर दबाते हैं तो ये दिखा रहा है 31.7। हम इतनी मेहनत करके एक एक जोन का जो मेजरमेंट निकाल रहे हैं, ये सॉफ्टवेयर एकदम आसान कर देता है। ये देखिए 31 दिख रहा है यहाँ पर, ये सॉफ्टवेयर बहुत आसान कर देता है। तो चलते हैं और जाते जाते एक छोटा सा टिप, अगर ये BAR CHART आपको समझ में आ गया, आपने बना लिया, तो कभी भी जो बड़े हुए एरियाज हैं उनसे किसी प्रकार का कोई भी काम ना करें। जो छोटे एरियाज हैं उनमें कुछ ना कुछ काम करें ताकि वो बड़े हों। जैसे कह सकते हैं कि जो बड़ा वृक्ष है वो अगर कमा रहा है, फल दे रहा है, तो हमें छोटे वृक्षों पे ध्यान देना चाहिए या छोटे पेड़ पौधों पे ध्यान देना चाहिए ताकि वो भी बड़े हों और वो भी कमाएं और फल दें।
तो मेरी छोटी सी सलाह, अगर आप मानना चाहें तो मानिए। इसके अलावा भी कुछ टेम्पलेट्स इसमें दिए हुए हैं कि क्या कैसे करना चाहिए, या फिर देखिए इसमें जैसे मेरा अर्थ जोन है, फायर जोन है, जैसे फायर जोन बहुत कम है तो उसको पिरामिड रख के या उसके अंदर रेड हॉर्सेज रख के इस तरीके से भी मैं इसे इम्प्रूव कर सकता हूँ। तो ऐसा चाहें तो ऐसा कर लीजिए। जोन्स को देखना चाहें तो जोन्स देख लीजिए, इसमें जोन्स भी दिए हुए हैं। आप केवल सीधा, जैसे ये एलिमेंट्स हैं, आप केवल सीधा एक जोन पे आना चाहते हैं तो सीधा एक जोन पे आ सकते हैं। जैसे मेरा एसएससी कम है, मेरा साउथ कम है या मेरा नॉर्थ कम है, तो इन जोनों पे कुछ ना कुछ काम किया जा सकता है ताकि ये इम्प्रूव हो जाए। जो जोन्स बढ़े हुए हैं, यही जोन, जो जोन्स इसके अंदर हैं उन जोनों को भी छेड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो बढ़े हुए हैं उन्हें एज इट इज़ रखिए, क्योंकि मेरा थ्योरी यही कहता है कि बड़े वृक्ष हमेशा बड़े ही रहेंगे, उन्हें छोटा करने की प्रयास ना करें। और जो छोटे वृक्ष हैं उनको, क्योंकि ग्रोथ में रहते हैं वो, तो उन्हें बड़ा करने की कोशिश करें। छोटे-छोटे हैं, आप यूज़ कर सकते हैं छोटी-छोटी चीज़ें, जैसे घोड़े, हाथी, कुछ पिरामिड्स है ना, कुछ देव डिप्स, तो ये जोन्स इंक्रीज हो सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इजाज़त, धन्यवाद। राजा बनना है, पसंद आए कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Vastu Guruji को। और हम आगे आने वाले समय में इसी तरीके के कुछ मज़ेदार वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहेंगे। धन्यवाद।